Hello everyone, welcome to Adda247 School. I am Gaurav Rao, your mathematics mentor. बच्चों आज इस क्विक वीडियो में हम कवर करने वाले हैं एप्लीकेशन ऑफ Integrals का part area under simple curve, कि सिंपल कर्व के अंडर का एरिया किस तरीके से निकालते हैं, फटाफट आपको सिखाते हैं बहुत कम टाइम में। तो बच्चों मान लो आपके पास ये कर्व गिवन है, देखिए आपको ये कर्व दिया y equal to f x, इसको बाउंड कर रहा है x इक्वल टू ए से लेके x इक्वल टू ए का मतलब बेटा line parallel to y axis, कोई भी x इक्वल टू सी हो ये लाइन हमेशा y axis के पैरेलल होगी। तो x इक्वल टू ए से लेके x इक्वल टू बी के बीच में और इस कर्व द्वारा कितना एरिया बाउंडेड एरिया है ये आपको निकालना है, ये पूरा का पूरा एरिया निकालना है आपको। तो बेटा ये एरिया निकालने के लिए मैं सिंपली क्या करूंगा, अब ये पर्टिकुलर एरिया है इसका हमें नहीं पता, तो इस पर्टिकुलर एरिया को मैं पतली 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 वर्टिकल स्ट्रिप्स में डिवाइड कर लेता हूं। वर्टिकल स्ट्रिप्स में डिवाइड करूंगा तो हर एक स्ट्रिप जो है आपको ये स्ट्रिप लाइट कलर में, ये वाली जो स्ट्रिप है ये आपको दिख रही होगी, हर एक स्ट्रिप एक रेक्टेंगल के जैसे एक्ट करेगी, जिसकी हाइट मेरे को पता चल रही है वाई है, ठीक है, ये वाई इसकी हाइट है, और बेटा इसकी जो विड्थ है ये बहुत ही कम dx इसकी विड्थ होगी। तो अगर इसका रेक्टेंगल से अब एरिया निकालूं, क्योंकि ये बहुत पतली विड्थ का है तो इसका एरिया जिसको एलिमेंट्री एरिया भी बोलते हैं, डीए क्या आ जाएगा, ये मेरा एरिया आ जाएगा y into d x, length into breadth, y into d x, ये मेरा एरिया आ गया। और इसी प्रकार की मैं इनफाइनाइट नंबर ऑफ पतली पतली स्ट्रिप काट रहा हूं, x इक्वल टू ए इस वाली लाइन से लेके और x इक्वल टू बी इस वाली लाइन तक मैंने इनफाइनाइट नंबर ऑफ पतली पतली स्ट्रिप्स में इस पूरे एरिया को मैंने कर लिया है बच्चों डिवाइड। इस स्ट्रिप्स में एरिया जब मैंने डिवाइड कर लिया है तो अब मेरे को हर एक स्ट्रिप का एरिया निकाल के सब एरिया को क्या करना है, क्लब, और सारे चीजों को क्लब करने का काम कौन करता है, इंटीग्रेशन काम करता है, ठीक है। अच्छा अब आप देख रहे हो x यहां पर वेरी कर रहा है a से लेके b तक, इसीलिए मैं x के रिस्पेक्ट में कुछ करने वाला हूं और इसकी विड्थ भी dx है। तो x की लिमिट कहां से कहां तक x को वेरी कराना है, x वेरी कराना है a से लेके b पॉइंट तक। तो मैं a से b तक x इक्वल टू ए से लेके x इक्वल टू बी तक इस dA को इंटीग्रेट करता हूं, ठीक है। तो इसको इंटीग्रेट जब मैं करने लगा x इक्वल टू ए से लेके x इक्वल टू बी तक, ये बन गया आपका y dx, ठीक है। और यही आपका सारे स्ट्रिप्स को आपने कंबाइन कर दिया, इस स्ट्रिप का एरिया, इस स्ट्रिप का एरिया, इस स्ट्रिप का एरिया, ऐसे सारी की सारी स्ट्रिप्स का एरिया कंबाइन कर दिया। तो ये मेरा आ गया बेटा रिक्वायर्ड एरिया। तो एरिया का फॉर्मूला बन गया मेरे पास, यहाँ पर एरिया बन गया बेटा डीओ जो एलिमेंट्री एरिया था उसका इंटीग्रेशन ए से बी तक। एलिमेंट्री एरिया यहाँ पर हमारा क्या था, मैंने तुम्हें दिखाया वाई डी एक्स, ठीक है, और y हमारा क्या है, एफ ऑफ एक्स। तो इस ये एरिया बन गया, मतलब इस कर्व के अंडर का एरिया निकालना मेरे को a से b पॉइंट तक। तो बेटा क्या हो जाएगा, a से b तक लिमिट ले लो, y dx इसका इंटीग्रेशन। तो ये एक स्ट्रिप का एरिया, ऐसे ही इंटीग्रेशन की वजह से सारी स्ट्रिप का एरिया कंबाइन हो गया हमारे पास, और हमारे पास रिक्वायर्ड एरिया आ जाएगा। क्लियर है?
ठीक है, अब बेटा कभी ऐसा भी हो सकता है कि ये कुछ इस तरीके का कर्व हो। इस तरीके का जब कर्व है तो मैं अगर ऐसे स्ट्रिप काटने जाऊंगा तो बेटा ये एरिया मेरा फालतू एरिया आ जाएगा। तो ऐसे स्ट्रिप ना काट के मैं यहां पर क्या करता हूं बेटा, मैंने हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप काट ली। हॉरिजॉन्टल स्ट्रिप ये जो काटी मैंने, ये आपको दिखाई दे रही है, इसकी विड्थ बहुत ही एलिमेंट्री dy इसकी विड्थ हो गई, क्योंकि भाई ये y का भी बहुत छोटा पार्ट dy हम ले रहे हैं, और इसकी लेंथ आपको दिख रही है ये x है। ठीक है, यहां पर y वेरी कर रहा है, y इक्वल टू सी से लेके y इक्वल टू डी के बीच में बाउंडेड एरिया, y वेरी कर रहा है c से d तक, तो इस बार y के रिस्पेक्ट में कुछ इंटीग्रेशन होने वाला है। तो इस स्ट्रिप का एरिया देखोगे, जो एलिमेंट्री एरिया इस बार क्या आएगा, x dy, क्योंकि x इसकी लेंथ हो गई, ये dy इसकी विड्थ हो गई, x dy हो गया। अब बेटा आपकी लिमिट y c से लेके d तक वेरी कर रहा है, y इक्वल टू सी से लेके y इक्वल टू डी तक वेरी कराया, इंटीग्रेशन कर दिया, क्योंकि जो ऐसे horizontal infinite number of strips कटी, हमने उनका एरिया बेटा क्या कर लिया, सबका एरिया क्लब करना था y इक्वल टू सी पॉइंट से d तक, तो ये आ जाएगा आपका एरिया। ठीक है, x dy, और यहां पर x आपका क्या है, g ऑफ y, ये जो कर्व है x, ये क्या है, g ऑफ y। ठीक है, तो x की जगह g ऑफ y dy रख देंगे, इससे आपका एरिया आ जाएगा। ऑल राइट, अब बेटा कभी ऐसा हो कि कर्व नीचे हो, ठीक है, x एक्सिस के नीचे है, मतलब यहां से लेके और यहां तक अगर आप देखो तो फंक्शन जो है एफ एक्स, ये आपका नेगेटिव आ रहा है, फंक्शन यहां पर नेगेटिव है, तो इस एरिया को, इस x इक्वल टू ए से लेकर इस पॉइंट तक के एरिया को मैं देखूं, इसको मैं अगर एरिया वन बोलूं तो बेटा जब इसमें इंटीग्रेशन करेंगे तो वो नेगेटिव वैल्यू देगा, ए वन यहां पर नेगेटिव वैल्यू देगा, और कभी भी एरिया बच्चों नेगेटिव तो हो नहीं सकता, राइट, नेगेटिव एरिया नहीं हो सकता, इसलिए मैं इसकी एब्सोल्यूट वैल्यू कंसिडर करूंगा। ठीक है, तो इसके अंडर का एरिया निकालूंगा तो एब्सोल्यूट, और इसके ऊपर तो पॉजिटिव ही आएगा, तो mod of A one plus A two आपका रिक्वायर्ड एरिया हो जाएगा। नेगेटिव को इग्नोर करने के लिए इस प्रकार के फंक्शन की हम हमेशा कंसिडर करेंगे बच्चों एब्सोल्यूट वैल्यू। ठीक है, एक एग्जाम्पल से समझ लेते हैं। X square plus y square equal to a square, इसके द्वारा बाउंडेड एरिया निकालना है। सबसे पहले मैं इसको ड्रॉ करता हूं, ये मैंने ड्रॉ करा और बेटा इस, इससे साफ पता चल रहा है ये x माइनस जीरो का स्क्वायर है प्लस y माइनस जीरो का स्क्वायर है इक्वल टू ए स्क्वायर। मेरे को साफ पता चल रहा है सेंटर जीरो कोमा जीरो पर है, सेंटर जीरो कोमा जीरो पर है और रेडियस ए है, मतलब ये भी आपका ए है, ये भी आपका ए है। ठीक है, ये पॉइंट क्या बन गया, ये पॉइंट बन गया आपका जीरो कोमा ए, और ये पॉइंट क्या बन गया, सॉरी ये पॉइंट बन गया आपका ए कोमा जीरो, और बेटा ये ऊपर वाला पॉइंट क्या बन गया, ये बन गया जीरो कोमा ए, ये बन गया ए कोमा जीरो। अब देखो इसके द्वारा एरिया बाउंडेड निकालना है तो मैं केवल फर्स्ट क्वाड्रेंट का एरिया निकाल के बच्चे और उसको चार से मल्टीप्लाई कर दूं, तो area four times first quadrant का एरिया। इसमें बेटा देखो ऐसे स्ट्रिप काटोगे तो ये y dx है, ठीक है। X कहां से कहां तक है, x जीरो से लेके a तक वेरी कर रहा है, जीरो से हम a तक गए तो four times x equal to zero to a y d x। अब ये y देखो, ये y है क्या, ठीक है, ये y मैं यहां से निकालूंगा तो यहां से y स्क्वायर आएगा, a square minus x square, y आ जाएगा plus minus under root a square minus x square. लेकिन फर्स्ट क्वाड्रेंट में तो मैं केवल पॉजिटिव वाला लूंगा, तो इस y की जगह four times zero to a, y की जगह रखा under root a square minus x square d x। ये बेटा स्टैंडर्ड फॉर्म का इंटीग्रल हो गया, स्पेशल टाइप वाला। इसका इंटीग्रेशन करेंगे तो क्या आएगा, x by two, four times तो चलता ही रहेगा, x बाई टू ये यूं का यूं कॉपी करना है, a square minus x square plus a square by two sine inverse x by a, ये इंटीग्रेशन होता है, लिमिट आपकी जीरो से ए। अब लिमिट पुट करना शुरू करो, जैसे ही ए इसमें लिमिट रखोगे तो a square minus a square ये पूरी टर्म जीरो बन जाएगी, तो इसको नहीं लिखता हूं, फोर टाइम्स, अब इसमें ए रखा, a square by two sine inverse x की जगह ए बाई ए, एक्स की जगह ए रखा तो ए बाई ए बन गया वन, तो ये बन गया साइन इनवर्स वन माइनस, अब इसमें एक्स की जगह जीरो रखा, ये जीरो, और ये बन जाएगा minus a square by two sine inverse x की जगह जीरो रखा तो जीरो, साइन इनवर्स जीरो तो बेटा आपका जीरो होता ही है, साइन इनवर्स वन होता है पाई बाई टू, तो यहां से क्या बनेगा four into a square by two और साइन इनवर्स वन की जगह पाई बाई टू, ये टर्म तो पूरी की पूरी जीरो हो गई, टू टू जा से ये फोर चला गया, पाई ए स्क्वायर, यही बचपन में सीखा था एरिया ऑफ सर्कल होता है पाई आर स्क्वायर, यहाँ पे रेडियस ए था तो पाई ए स्क्वायर मेरा आ गया। तो इस तरीके से सिंपली आप किसी भी सिंपल कर्व के अंडर का एरिया निकाल सकते हो, उसमें से वाई ले लेना और एक्स जहां से जहां तक वेरी कर रहा हो आप लिमिट को वेरी करा देना, वाई वाली स्ट्रिप हो तो वाई को वेरी करा देना, ठीक है बेटा। तो ये था आपका area under simple curve. Thank you बच्चों।